चलिए आइए बच्चों, हमारे आगे की वीडियो में आप लोगों का स्वागत है। हम आज कर रहे हैं हमारा science revision class 10 exam जो आपके 21 में होने वाले हैं 2000, ठीक है। इससे पहले के हम लोगों ने वीडियो में, ठीक है, हमारे जो साइंस के चैप्टर्स थे, पहला chapter, second chapter, third chapter, उसका रिवीजन हम लोगों ने बच्चों कर लिया है। और अगर अभी तक आप लोगों ने उन वीडियोस को नहीं देखा है तो वो आपको मेरे चैनल के प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएंगे। सेपरेट प्लेलिस्ट मैंने बना रखी है, ठीक है, class 10 Science का रिवीजन, ठीक है। उसमें मैंने चैप्टर 1, चैप्टर 2 और चैप्टर 3, तीन चैप्टर्स का रिवीजन मैंने करा दिया है हिंदी में, और तीन ही चैप्टर्स का रिवीजन मैंने करा दिया इंग्लिश में। तो ये जो वीडियो है बच्चों वो आपका स्पेशली, मैं इसको थोड़ा बड़ा कर लेता हूँ, ये जो वीडियो है बच्चों ये आपका स्पेशली स्टेट बोर्ड्स के बच्चों के लिए है, ठीक है। क्यों स्टेट बोर्ड के बच्चों के लिए? क्योंकि ये मैंने टोटली जो है इंग्लिश हिंदी में इसको डिज़ाइन किया है, टोटल कंटेंट जो है वो मैंने हिंदी में इसका डिज़ाइन किया है, तो इसलिए सीबीएसई बोर्ड में तो हिंदी वैलिड नहीं होती, हिंदी में आप लिख नहीं सकते साइंस का एग्जाम, इसलिए आप सीबीएसई बोर्ड के बच्चों के लिए नहीं, सीबीएसई बोर्ड के जो बच्चों के लिए मैंने कंटेंट तैयार किया है, जो मैंने वीडियो बनाए हैं, वो वीडियो मेरे चैनल के प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएंगे सेपरेटली, ठीक है। तो आप उनको देख सकते हैं। ये सभी स्टेट के बोर्ड के बच्चों के लिए है, चाहे वो यूपी बोर्ड के हों, चाहे वो झारखंड बोर्ड के हों, चाहे वो बिहार बोर्ड के हों, चाहे वो किसी भी स्टेट बोर्ड के हों, आप हर स्टेट के बोर्ड के बच्चे इस वीडियो को देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं। और आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो अगर आपको समझ में आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। जाके हमारे बेल आइकन को भी दबाएं, जिससे जब भी मैं कोई वीडियो नया अपडेट करूं तो आप लोगों तक ये पहुंच सके और इसका जानकारी आपको मिल सके, ठीक है। तो आइए बच्चों, आज हम स्टार्ट कर रहे हैं हमारा फोर्थ चैप्टर, ठीक है। और फोर्थ चैप्टर का नाम तो आप जान ही रहे हैं, चैप्टर क्या है, वो है आपका कार्बन और उसके यौगिक। कार्बन उसके यौगिक यानी कि इसको इंग्लिश में क्या बोलेंगे, इंग्लिश में बोलेंगे carbon and its compound. Carbon और उसके कंपाउंड, इसके बारे में हम लोग चर्चा करने वाले हैं। Class 10 state boards exams का है, ठीक है। और ये 2021 में जो exams होने वाले हैं उसको लेकर के ये मैंने आपका रिवीजन कराना स्टार्ट किया। अगर आप जैक बोर्ड के हैं तो जैक बोर्ड के बच्चों के लिए ये जानकारी आपको मिली गई होगी कि आपका जो एग्ज़ाम है वो आपका कब से है, 9, ठीक है, मार्च से आपका एग्ज़ाम स्टार्ट होने वाला है, ठीक है। जैक बोर्ड के बच्चों के लिए शायद ये जानकारी मिल गई होगी, उनका एग्ज़ाम जो है वो 9 मार्च से स्टार्ट होने वाला है, ठीक है। तो आइए इस चैप्टर की हम लोग स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो देखिए बच्चों, यहाँ पर सिर्फ आप लोगों को बहुत ही कम लिखा हुआ कंटेंट मिलेगा, यानी कि सटीक चीज़ें आपको यहाँ पर मिलेंगी जो आपके एग्जाम्स में पूछी जाएंगी और उन्हीं चीज़ों को आपको लिखेंगे। साइंस का मतलब होता है टू द पॉइंट आंसर लिखना, तो टू द पॉइंट ही चीज़ें को आपको समझना है, ठीक है। बहुत ज़्यादा यहाँ पर लेक्चर मैंने नहीं लिखे हैं। चलिए तो समझिए, कार्बन एवं उनके यौगिक। तो कार्बन क्या है? कार्बन सबसे पहली बात यह धातु होता है और इसका प्रतीक है वो सी होता है, ठीक है। और ये सर्वतोमुखी तत्व कार्बन है ना, भूपट्टी में खनिजों के रूप में पाया जाता है। तो खनिजों में कब पाया जाता है? ये खनिजों में 0.02% पाया जाता है। और वायुमंडल में इसकी जो उपस्थिति है, तो वायुमंडल में सिर्फ कार्बन नहीं पाया जाता, वायुमंडल में ये किसी कंपाउंड फॉर्म में पाया जाता है, वो होती है इसकी कार्बन डाइऑक्साइड की कंपाउंड, और उसमें इसकी उपस्थिति जो है वो होती है 0.03%। इसको भी आप याद रखें, 0.02% और जीरो पॉइंट, ठीक है, जीरो थ्री प्रतिशत ये आपका कार्बन डाइऑक्साइड में कार्बन जो है वो आपका एटमॉस्फेयर में पाया जाता है। जितने भी सजीव होते हैं, जितने भी सजीव होते हैं, इसको हम लोग लिविंग थिंग्स बोलते हैं, ठीक है, जैसे पौधे हो गए, जंतु हो गए, शरीर है, ठीक है, सबकी सब जो है वो कार्बन के यौगिकों से मिलकर के बना होता है। इस बात को भी आप याद रखें। तो कार्बन में, ठीक है, संयोजी संबंध होता है। संयोजी संबंध कहने का मतलब क्या हो गया? संयोजी संबंध को हम लोग इंग्लिश में बोलते हैं कोवैलेंट, ठीक है, बॉन्ड। कोवैलेंट बॉन्ड का मतलब क्या हो गया? इसमें इलेक्ट्रॉन्स जो हैं शेयर किए जाते हैं। शेयर कहने का मतलब क्या हुआ कि एक एटम जो है, किसी भी एक एलिमेंट का एटम कार्बन को इलेक्ट्रॉन शेयर करेगा, कार्बन अपने इलेक्ट्रॉन्स को शेयर करता है, इसलिए इसको संयोजी आबंध भी कहा जाता है, ठीक है। तो कार्बन की जो परमाणु संख्या है वो तो आप जानते ही हैं कितनी होती है, 6 होती है। और इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास भी आप जानते हैं, पहले सेल में 2 इलेक्ट्रॉन होते हैं और दूसरे वाले सेल में 4 इलेक्ट्रॉन्स पाए जाते हैं, ठीक है। तो कार्बन उत्कृष्ट गैस विन्यास कैसे प्राप्त करता है, यानी कि ये जो इनर्ट गैस एलिमेंट की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होती है उसको ये कैसे अटेन करता है, ठीक है। जो आपके 18 ग्रुप्स में एलिमेंट पाए जाते हैं बच्चों, जिसको हम लोग नोबेल गैस एलिमेंट बोलते हैं, ठीक है, उत्कृष्ट गैस इसको कहा जाता है, उसकी इलेक्ट्रॉनिक विन्यास को ये कैसे अचीव करता है। तो आप जानते हैं कि जितने भी 18 ग्रुप एलिमेंट्स के, जितने भी 18 ग्रुप्स के एलिमेंट होते हैं, उनके आउटरमोस्ट ऑर्बिट में सिर्फ एक ही ऐसा एलिमेंट है जिसके 2 इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, ना, ना कि बल्कि तो सबकी सबके बाहर में कितने इलेक्ट्रॉन्स पाए जाते हैं, 8 इलेक्ट्रॉन्स पाए जाते हैं, ठीक है। सबके बाहर वाले ऑर्बिट में 8 इलेक्ट्रॉन्स जो है बच्चों पाए जाते हैं, और वो, वो 8 इलेक्ट्रॉन्स को अटेंड करके जो है वो एक इनर्ट गैस का जो है निर्माण करते हैं, यानी कि एक ऐसे एलिमेंट के फॉर्म में चले जाते हैं जिस स्टेट पे जाकर के कोई भी एलिमेंट क्या हो जाता है, स्टेबल हो जाता है। मतलब वो अब ना तो क्या होगा, किसी के साथ रिएक्शन करेगा, ठीक है, वो एकदम स्टेबिलिटी के केस में चला जाता है, वो अनरिएक्टिव हो जाता है उस केस में जाकर के, ठीक है। तो देखो इन्होंने क्या लिखा है कि कार्बन जो है वो चतुर्संयोजी होता है। चतुर्संयोजी मतलब इसकी संयोजकता कितनी हो, 4 हो, ठीक है। तो कार्बन ना तो 4 इलेक्ट्रॉन खोकर, है ना, 4 इलेक्ट्रॉन खोता नहीं है तो धनायन ना, ना ही 4 इलेक्ट्रॉन प्राप्त कर कर ऋणायन आयन आबंध बनाता है। मतलब कहने का ये हुआ, चार इलेक्ट्रॉन को लूज नहीं करता, चार इलेक्ट्रॉन को गेन नहीं करता। तो चार इलेक्ट्रॉन को अगर लूज करेगा तो नेगेटिव चार्ज बनाएगा, और चार इलेक्ट्रॉन को, ठीक है, सॉरी, चार इलेक्ट्रॉन को गेन करेगा तब, चार इलेक्ट्रॉन को गेन करेगा तब नेगेटिव चार्ज बनाएगा, और चार इलेक्ट्रॉन को लूज करेगा तब जो है ये पॉजिटिव चार्ज बनाता है। लेकिन ना तो ये इलेक्ट्रॉन को लूज करता है बच्चों, ना ही इलेक्ट्रॉन को गेन करता है, ठीक है। तो होता क्या है इसमें, तो चार अतिरिक्त इलेक्ट्रॉनों को धारण करना कार्बन के लिए अत्यंत कठिन, ठीक है। चार अतिरिक्त इलेक्ट्रॉन जो है कार्बन अगर कहीं बाहर से लेता है तो उसके लिए बहुत ही मुश्किल हो जाता है। क्यों मुश्किल हो जाता है कि क्योंकि कार्बन द्वारा चार इलेक्ट्रॉन खोने के लिए अत्यधिक ऊर्जा की आवश्यकता होगी। कार्बन जब अपने आउटर मोस्ट ऑर्बिट से चार इलेक्ट्रॉन को लूज करेगा, ठीक है, तो जब वो चार इलेक्ट्रॉन्स को लूज करेगा तो उसको बहुत ज़्यादा एनर्जी की जरूरत पड़ती है, और उस अमाउंट ऑफ एनर्जी के साथ, ठीक है, इसका न्यूक्लियस जो है वो स्टेबल नहीं होता है, वो अपने आप को बचा के नहीं रख पाता, इसलिए वो चार इलेक्ट्रॉन को लूज नहीं करता, ठीक है। इसलिए कार्बन अपने अन्य परमाणु तथा अन्य तत्वों परमाणु के इलेक्ट्रॉन के साथ क्या करता है, साझेदारी करता है। इलेक्ट्रॉन्स की क्या करता है बच्चों, साझेदारी करता है। इलेक्ट्रॉन की साझेदारी करके जो है वो आबंध बनाता है, जिसको हम लोग कोवैलेंट बॉन्ड बोलते हैं, ठीक है। एक ही प्रकार या विभिन्न प्रकार के परमाणुओं के इलेक्ट्रॉन की साझेदारी से बने आबंध को हम लोग सहयोजी आबंध कहा जाता है। यानी एक ही प्रकार के हो सकते हैं एटम्स किसी भी कंपाउंड में, यानी कि जो परमाणु है, या फिर डिफरेंट डिफरेंट है ना, या फिर अलग अलग परमाणु भी हो सकते हैं, उनके बीच में जो इलेक्ट्रॉन की साझेदारी से बॉन्ड बनते हैं, ठीक है। जैसे हम अगर हम हाइड्रोजन और क्लोरीन के बारे में बात करें तो हाइड्रोजन क्लोरीन जो है इनके बीच का इलेक्ट्रोनेगेटिविटी काफ़ी कम होता है, तो मोस्ट ऑफ द केस में इलेक्ट्रॉन की साझेदारी करते हैं, ठीक है। लेकिन जनरली देखा जाए तो ये H प्लस और Cl माइनस बनाते हैं। मैं एक एग्जांपल ले लेता हूँ, जैसे मान के चलिए मैंने मीथेन के बारे में बात किया, CH4 के बारे में बात किया, तो कार्बन जो है ना, कार्बन वो क्या करेगा अपने ही जैसे, ठीक है, कितने कितने हाइड्रोजन के साथ ये बॉन्ड बना रहा है, चार हाइड्रोजन के साथ ही बॉन्ड बनाता है। मतलब ये चार हाइड्रोजन के साथ बॉन्ड बनाएगा। यहाँ पर ये जो बॉन्ड का फॉर्मेशन हो रहा है, ना तो इलेक्ट्रॉन लूज किए जाते हैं और ना ही इलेक्ट्रॉन गेन किए जाते हैं, ठीक है। ना तो इलेक्ट्रॉन जो है बच्चों लूज किए जाते हैं और ना ही इलेक्ट्रॉन गेन किए जाते हैं। तो होता क्या है यहाँ पर, इलेक्ट्रॉन की साझेदारी होती है, ठीक है। तो कार्बन के अतिरिक्त के परमाणु, ठीक है, कार्बन के अतिरिक्त के परमाणु, ठीक है, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन और क्लोरीन भी इलेक्ट्रॉनों की साझेदारी से आबंध बनाते हैं। यानी हाइड्रोजन है, ऑक्सीजन है, नाइट्रोजन है, क्लोरीन है, ये सब भी जो है इलेक्ट्रॉन की साझेदारी करके क्या बनाते हैं, कार्बन के साथ, ठीक है, बॉन्ड बनाते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए आइए देखिए, जैसे देखिए हाइड्रोजन है, तो हाइड्रोजन एक हाइड्रोजन एक हाइड्रोजन, ये हाइड्रोजन के परमाणु हो गए। तो इन्होंने क्या किया, ठीक है, एक हाइड्रोजन और एक हाइड्रोजन, एक इलेक्ट्रॉन इसके पास था और एक इलेक्ट्रॉन इसके पास था, तो इन दोनों ने क्या कर लिया, आपस में इलेक्ट्रॉन का साझेदारी कर ली। इन दोनों ने आपस में इलेक्ट्रॉन की क्या कर ली, साझेदारी कर ली। और साझेदारी करने के बाद ये इस प्रकार से बॉन्ड बनाते हैं, और बॉन्ड बनाने के बाद ये क्या बन जाता है, ये बन जाता है एच टू अणु। क्या बन जाता है बच्चों? एच टू अणु बन जाता है ये, ठीक है। उसी प्रकार से ऑक्सीजन का भी है, देखो ये ऑक्सीजन का, ऑक्सीजन का, ऑक्सीजन के बाहर में छह इलेक्ट्रॉन रहते हैं, तो इलेक्ट्रॉन छह हैं लेकिन दो इलेक्ट्रॉन को वो लोग क्या करते हैं, शेयर करते हैं, एक ऑक्सीजन एक ऑक्सीजन, ठीक है, इसके दो इलेक्ट्रॉन, इसके दो इलेक्ट्रॉन, इसके दो इलेक्ट्रॉन, इसके, ठीक है, इसके पास छह इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, आप तो जानते ही हैं, है ना, इनके पास कितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, छह इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, तो ये अपने दो इलेक्ट्रॉन को इसके साथ शेयर करेगा और ये अपने दो इलेक्ट्रॉन को इसके साथ शेयर करेगा, तब जाकर के ऑक्सीजन और ऑक्सीजन के बीच में डबल बॉन्ड बन जाता है, ठीक है, इस प्रकार से बच्चों, ठीक है। आई होप ये समझ में आ रहा होगा आप लोगों को बहुत अच्छी तरीके से। उसी प्रकार से नाइट्रोजन के साथ भी होता है, तो ऑक्सीजन जो है वो क्योंकि डबल बॉन्ड बनाता है इसलिए उसको द्वि आबंध कहा जाता है। क्या कहा जाता है? द्वि आबंध कहा जाता है। नाइट्रोजन जो है आप जानते हैं नाइट्रोजन तीन है ना वैलेंसी शो करता है, मतलब नाइट्रोजन के बारे में अगर कहा जाए तो नाइट्रोजन के बाहर में पांच इलेक्ट्रॉन्स पाए जाते हैं। देखो ये जो नाइट्रोजन है इसके बाहर में, ठीक है, पांच इलेक्ट्रॉन जो है वो पाए जाते हैं। एक और नाइट्रोजन है इसके बाहर में भी पांच इलेक्ट्रॉन जो है वो पाए जाते हैं। ये तीन इलेक्ट्रॉन के साथ शेयर करेगा और ये तीन इलेक्ट्रॉन के साथ के साथ शेयर करता है, तो होता क्या है कि नाइट्रोजन अपने जैसे नाइट्रोजन के साथ तीन बॉन्ड बनाता है, इसलिए इसको क्या बोलते हैं, त्रिआबंध। क्या बोलते हैं इसको? त्रिआबंध, ठीक है। तो देखो ये, ये हो गया इसके पास पाँच और तीन आठ, इसके पास हो गए पाँच और तीन आठ, तो ये तीनों जो हैं आपस में इलेक्ट्रॉन की साझेदारी करके आठ आठ इलेक्ट्रॉन जो है आउटरमोस्ट ऑर्बिट में कर लेते हैं और अपने आप को, ठीक है, इंडिपेंडेंट कर लेते हैं नेचर में। अगर हम वाटर के बारे में बात करें तो देखो वाटर में क्या होता है, वाटर में एक तो ऑक्सीजन है, एक हाइड्रोजन है, एक इधर हाइड्रोजन है, तो एक हाइड्रोजन के पास इलेक्ट्रॉन, एक ऑक्सीजन और एक ऑक्सीजन, एक हाइड्रोजन के पास इलेक्ट्रॉन, जबकि ऑक्सीजन के पास कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, छः। तो ये वाला इलेक्ट्रॉन ये इस हाइड्रोजन को देगा, ये वाला इलेक्ट्रॉन ये इस हाइड्रोजन को देता है, जबकि ये सबकी सब इलेक्ट्रॉन जो है वो ऑक्सीजन के साथ आ जाते हैं। तो इस प्रकार से जो है बॉन्ड का फॉर्मेशन होता है। तो ऑक्सीजन और हाइड्रोजन यहाँ पर ये हाइड्रोजन, इस प्रकार से वाटर का फॉर्मेशन होता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो आप देख पा रहे होंगे ये एकल बॉन्ड बनता है। संयोजी यौगिक के भौतिक गुण, यानी इसके भौतिक गुण क्या होते हैं। संयोजी यौगिक मतलब कोवैलेंट कंपाउंड इसको कहा जाता है। इसके भौतिक गुण क्या है, तो संयोजी यौगिक जो है उनका गलनांक हो गया, चाहे वो क्वथनांक हो, बहुत कम होता है। मतलब, मतलब इनको थोड़ा सा भी अगर गर्मी मिले, ठीक है, ये तुरंत पिघल जाएंगे। इनका क्वथनांक बहुत कम होता है क्योंकि इनके बीच का जो अंतर आणुक, ठीक है, बल होता है वो बहुत कम होता है, यानी कि इनके बीच का जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है, न्यूक्लियर अट्रैक्शन जिसको बोलते हैं, वो बहुत कम होता है, जिसके कारण इनका गलनांक और क्वथनांक भी बहुत कम होता है, ठीक है। और संयोजी यौगिक है ना, विद्युत के क्या होते हैं, कुचालक होते हैं, क्योंकि इलेक्ट्रॉन के बीच और कोई आवेशित कण नहीं होते हैं, है ना, इनके बीच में जो है कोई आवेशित कण नहीं होते, क्योंकि इलेक्ट्रॉन तो ये लूज गेन करते नहीं, ठीक है। ये जो सी एच फोर है ये इलेक्ट्रिसिटी को पास नहीं कराता, क्यों? क्योंकि ये नेगेटिव चार्ज भी नहीं बनाएगा और पॉजिटिव चार्ज भी नहीं बनाएगा, इसलिए इलेक्ट्रिसिटी को पास नहीं कराता है। तो कार्बन की, ठीक है, सर्वतोमुखी प्रकृति, मतलब ऐसा क्या इसके, है ना, ऐसा क्या है कार्बन में जिसके कारण कार्बन की इतने सारे कंपाउंड जो हैं, इतने सारे यौगिक जो है वो नेचर में पाए जाते हैं, ठीक है। ऐसी क्या ऐसी प्रॉपर्टी है कार्बन की जिसके कारण कार्बन के बहुत सारे परमाणु जो, बहुत सारे कंपाउंड, बहुत सारे यौगिक जो हैं वो नेचर में पाए जाते हैं, ठीक है। तो उसमें से एक तो है आपकी श्रृंखलन, ठीक है, जिसको कैटेनेशन हम लोग इंग्लिश में बोलते हैं। तो इसमें क्या होता है कि कार्बन कार्बन परमाणु के बीच संयोजी आबंध बनाकर लंबी श्रृंखला, है ना, शाखित करता है और श्रृंखला और वलय, ठीक है, वाले भौतिक का निर्माण करता है और कार्बन के परमाणु एक दूसरे से एकल, द्वि, त्रि और आबंध के द्वारा जुड़े होते हैं। यानी कि कार्बन कार्बन जो एक दूसरे के साथ क्या करता है, एकल आबंध के साथ भी जुड़ते हैं और दो आबंध के साथ भी जुड़ते हैं, ठीक है, और तीन आबंध के साथ भी जो है कार्बन एक दूसरे के साथ जुड़ते हैं, ठीक है। कार्बन कार्बन के बीच में तीन बॉन्ड भी पाए जाते हैं। ये यही कारण है कि कार्बन के बहुत ज़्यादा यौगिक नेचर में पाए जाते हैं, ठीक है। एक तो है आपका चतुर्संयोजकता, कार्बन जो है चार संयोजकता शो करता है। कार्बन की परमाणु संख्या जो है वो चार है, जिसके कारण कार्बन, ठीक है, चार अन्य कार्बन, ठीक है, परमाणु यानी एक संयोजी परमाणु, जिसको ऐसे हाइड्रोजन है, क्लोरीन है, ऑक्सीजन है, नाइट्रोजन है, सल्फर है, के साथ क्या करता है, ये आबंध बनाता है। क्या बनाता है ये? आबंध। जैसे जैसे यहाँ पर अभी हमने बताया ना आपको सी एच फोर है, तो ये क्या करेगा, ये जो कार्बन है वो हाइड्रोजन के साथ क्या बनाता है, बॉन्ड बनाता है। ये जो कार्बन है वो हाइड्रोजन के साथ क्या बनाएगा, बॉन्ड, ठीक है। इस प्रकार से क्लोरीन के साथ भी ये बॉन्ड बनाता है, क्लोरीन के साथ भी जो है ये क्या बनाता है, बॉन्ड बनाता है बच्चों, ठीक है। तो जब भी आप इस वीडियो को देखें बच्चे तो प्लीज़ वीडियो में कमेंट जरूर करें, और कमेंट से हमको पता चलता है कि आप लोगों को समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है। आप लोगों की कमेंट जो है वो हम लोग को मोटिवेट करती है। तो वीडियो अगर समझ में आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, ठीक है। तो संतृप्त और असंतृप्त कार्बन यौगिक यानी कि सैचुरेटेड और अनसैचुरेटेड कार्बन। तो सैचुरेटेड किसको कहा जाता है और अनसैचुरेटेड किसको कहा जाता है, नहीं संतृप्त किसको कहते हैं और असंतृप्त किसको कहते हैं। कार्बन और हाइड्रोजन के यौगिक को हाइड्रोजन कहते हैं। कार्बन और हाइड्रोजन के यौगिक को क्या बोलते हैं, हाइड्रोजन, हाइड्रोजनीकरण यौगिक कहना चाहिए इसको। यहाँ पर थोड़ा सा मिस्टेक है, ये हाइड्रोजन नहीं कहते, उसको हम लोग कहते हैं क्या चीज, हाइड्रोकार्बन। उसको क्या कहते हैं, हाइड्रोकार्बन। यानी कि कार्बन और हाइड्रोजन के जो यौगिक होते हैं उसको हम लोग हाइड्रोकार्बन कहते हैं, जैसा कि यहाँ पर लिखा हुआ है बच्चों, ठीक है। तो संतृप्त और असंतृप्त, संतृप्त किसको बोलते हैं, कार्बन परमाणु के बीच में एकल आबंध होता है उसको हम लोग संतृप्त बोलते हैं। इसका उदाहरण है जैसे अल्केन, इसका सामान्य सूत्र क्या होता है अल्केन का, अल्केन का सूत्र होता है अल्केन का सूत्र होता है सी एन, ठीक है, H two N plus two, ये होता है किसका, अल्केन का सूत्र। अगर हम असंतृप्त के बारे में बोले तो कार्बन कार्बन के बीच में कितने बॉन्ड पाए जाएंगे, दो दो, ठीक है, या फिर कार्बन कार्बन के बीच में कितने बॉन्ड पाए जाते हैं, तीन बॉन्ड, उसको बोलते हैं हम लोग असंतृप्त, ठीक है। तो इसका एग्जाम्पल क्या है, एक तो होता है अल्कीन और एक होता है अल्काइन। तो अल्कीन का जो फार्मूला वो क्या होता है, सी एन, ठीक है, एच टू एन, ये अल्कीन का फार्मूला क्या। अल्काइन का फार्मूला क्या होता है, सी एन, ठीक है, H two N minus two, ये होता है अल्काइन का फार्मूला, ठीक है। आई होप ये समझ में आएगा, संतृप्त और असंतृप्त। आइए अब बात करते हैं हमारे इलेक्ट्रॉन बिंदु संरचना पर, यानी कि इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर जो होता है उस टॉपिक पे जो है हम लोग बात कर लेते हैं। तो देखिए क्या है, संतृप्त हाइड्रोकार्बन यानी इथेन लिया गया है, ठीक है। तो संतृप्त हाइड्रोकार्बन के नाम आणविक सूत्र तथा संरचना सूत्र देखिए क्या दिया हुआ है, यह है आपका, ठीक है, सी टू एच सिक्स। इसमें क्या है, इसमें दो कार्बन है, एक यहाँ और एक यहाँ है, ठीक है। तो एक कार्बन अपने साथ कितने बॉन्ड बनाएगा, चार बॉन्ड बनाएगा, क्योंकि इसके चार कार्बन होते हैं, ये बात हमेशा आप याद रखें, ठीक है। तो होता क्या है वो उस बात को समझें, ठीक है। जैसे ये जो कार्बन है, ये जो कार्बन है, ठीक है, ये वाला जो कार्बन है, देखो ये कार्बन के साथ एक दो तीन और एक चार, उसी प्रकार से दूसरा कार्बन एक दो तीन और एक चार, चार इलेक्ट्रॉन हो गया। क्या हो गया इनके पास, चार इलेक्ट्रॉन, ठीक। अब होता क्या है कि अब मान के चलो यहाँ पर हमने एक हाइड्रोजन बनाया, एक हाइड्रोजन हमने यहाँ बनाया, एक हाइड्रोजन हमने यहाँ बनाया, ठीक है, एक हाइड्रोजन यहाँ, एक हाइड्रोजन यहाँ और एक हाइड्रोजन यहाँ, इस प्रकार से। तो हाइड्रोजन के पास अपना इलेक्ट्रॉन होगा, ठीक है, यहाँ इसके पास अपना इलेक्ट्रॉन है, अपना इलेक्ट्रॉन है, तो हाइड्रोजन ऐसे बॉन्ड बनाएगा, हाइड्रोजन ऐसे बॉन्ड बनाता है, ऐसे करके, ऐसे करके, ऐसे करके और ऐसे करके, ठीक है। और कार्बन तो आप जान ही रहे हैं, चार चार ये इसके साथ क्या करेगा, ठीक है, आठ इलेक्ट्रॉन भी पूरा कर लेता है, ठीक है, ऐसे करके ये यहाँ से लेके आएगा और ऐसे करके पूरा यहाँ से यहाँ तक ये घेर लेता है। सेम उसी प्रकार से ये ऐसे करके लेके आएगा और इसको ऐसे करके ये क्या करता है, पूरा घेर लेता है, ऐसे बॉन्ड जो है बनता है बच्चों, ठीक है। समझ में आई बात। चलिए अब हम इसको एक तरीका से और आपको समझा देते हैं, ठीक है। ये कार्बन, ये कार्बन, ठीक है, यहाँ पर आपको जान रहे होंगे एक हाइड्रोजन यहाँ है, एक हाइड्रोजन यहाँ है, एक हाइड्रोजन यहाँ है, एक हाइड्रोजन यहाँ है, एक हाइड्रोजन यहाँ और एक हाइड्रोजन यहाँ, यहाँ हाइड्रोजन, यहाँ हाइड्रोजन, यहाँ हाइड्रोजन, यहाँ हाइड्रोजन, यहाँ हाइड्रोजन, यहाँ हाइड्रोजन, यहाँ कार्बन है, यहाँ कार्बन है, यहाँ इलेक्ट्रॉन्स हैं, ठीक है, यहाँ इलेक्ट्रॉन्स हैं, यहाँ इलेक्ट्रॉन्स, इस प्रकार से पूरा इलेक्ट्रॉन्स भरा हुआ रहता है। तो ये देखिए ये मीथेन का फार्मूला है, ये इथेन का है, ये प्रोपेन का है और ये ब्यूटेन का है और ये पेंटेन का है, ठीक है। ये सब तो आप जान ही रहे हैं। चलिए आइए बढ़ते हैं आगे।
इलेक्ट्रॉन यानी बिंदु संरचना, ठीक है, इलेक्ट्रॉन यानी बिंदु संरचना। तो ये हो गया आपका अल्कीन। अल्कीन मतलब सी टू एच फोर, ठीक है। तो अल्कीन में आप जानते हैं कार्बन कार्बन के बीच में कितना बॉन्ड होता है, डबल बॉन्ड। कार्बन कार्बन के बीच में क्या होता है, डबल बॉन्ड। तो देखिए एक कार्बन, ठीक है, दूसरा कार्बन, चार हाइड्रोजन है, तो एक हाइड्रोजन हम यहाँ बना देते हैं और एक हाइड्रोजन हम यहाँ बना देते हैं, एक हाइड्रोजन आप यहाँ बना लीजिए और एक हाइड्रोजन जो आप यहाँ बना लीजिए, इसके बीच में डबल बॉन्ड ऐसे करके, ठीक है, डबल बॉन्ड, एक कार्बन, एक कार्बन, यहाँ हाइड्रोजन, यहाँ हाइड्रोजन, यहाँ हाइड्रोजन, यहाँ हाइड्रोजन और दो इलेक्ट्रॉन यहाँ, ठीक है, दो इलेक्ट्रॉन यहाँ, दो इलेक्ट्रॉन यहाँ और दो इलेक्ट्रॉन्स यहाँ, इस प्रकार से बॉन्ड होता है, जैसा कि यहाँ दिख रहा होगा आपको, ठीक है। इसी प्रकार से बॉन्ड का फॉर्मेशन होता है। और ये क्या है, ये आपका अल्काइन है, ठीक है, अल्काइन है, ठीक है। ये जो सी टू एच टू देख रहे हैं ये आपका क्या अल्काइन है और अल्काइन का डायग्राम यहाँ दिया हुआ है, इस प्रकार से ये बॉन्ड बनता है। अगर हम बॉन्ड के स्ट्रक्चर में देखें तो कार्बन, ठीक है, कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड है, एक हाइड्रोजन यहाँ और एक हाइड्रोजन यहाँ, एक हाइड्रोजन यहाँ और एक हाइड्रोजन यहाँ, इस प्रकार से देता है। देखो दो और एक तीन और एक चार, एक दो और यहाँ पर दो चार, ठीक है। तो आप देख सकते हैं इथीन, प्रोपीन और ब्यूटीन, ये इथीन का स्ट्रक्चर है, प्रोपीन का, और ये ब्यूटीन का स्ट्रक्चर है, ठीक है। चलिए आइए बात करते हैं आगे। अल्काइन, ये इथाइन का है, सी टू एच टू देख रहे होंगे, कार्बन कार्बन के बीच में ट्रिपल बॉन्ड, और ये प्रोपाइन का है, कार्बन कार्बन के बीच में ट्रिपल बॉन्ड, और ये हो गया आपका ब्यूटान का, ठीक है। संरचना के आधार पर अगर हाइड्रोकार्बन के बारे में बात करें, सीधी श्रृंखला, ठीक है, सीधी श्रृंखला मतलब जिसमें कार्बन कार्बन जो एक दूसरे के साथ लंबा चेन में जुड़ा हो उसको सीधी श्रृंखला बोला जाता है। ये आप देख पा रहे होंगे सीधी श्रृंखला, हर एक कार्बन के साथ एक दो तीन चार बॉन्ड होंगे, एक दो तीन चार बॉन्ड होते हैं, एक दो तीन चार बॉन्ड होते हैं, ठीक है। और शाखित श्रृंखला मतलब ब्रांच, देखो कार्बन कार्बन ऐसे करके, ठीक है, इसको हम लोग शाखित श्रृंखला बोल देते हैं, इसमें ब्रांच होता है, ठीक है, ये शाखित श्रृंखला है। और जितने भी कार्बन है हर किसी के साथ बॉन्ड लगाना और हाइड्रोजन क्या कराना उसके साथ चिपका देना है, ठीक है। आइए बात करते हैं आगे, देखिए ये कुछ कुछ एग्जाम्पल्स हैं। उसी प्रकार से उपरोक्त तीन उदाहरण में आणविक सूत्र समान है, लेकिन निम्न लेकिन भिन्न भिन्न है ना संरचनाओं वाले ऐसे यौगिकों को संरचनात्मक समावयव कहा जाता है। यानी कि एक ऐसा कंपाउंड, एक ऐसा यौगिक, ठीक है, जैसे मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ, एक ऐसा यौगिक जिसका, ठीक है, आणविक सूत्र क्या हो, सेम हो, लेकिन उसमें कार्बन, कार्बन की जो अरेंजमेंट है वो कैसी हो, डिफरेंट हो, वो कैसी हो, डिफरेंट हो, ठीक है, उसको हम लोग बोलते हैं क्या चीज़, समावय, ठीक है, उसको हम लोग बोलते हैं समावयव, ठीक है बच्चों, उसको हम लोग क्या बोलेंगे, समावयव उसको हम लोग कहते हैं, ठीक है। चलिए आइए बात करते हैं, अब हम बात करेंगे वलय के बारे में, यानी कि साइक्लिक के बारे में। तो देखिए इसको साइक्लिक बोलते हैं, मतलब कार्बन कार्बन जो है एक साइक्लिक बॉन्ड बना दे, मतलब एक कार्बन जो है दूसरे कार्बन से लिंक हो जाए, क्लोज चेन जो बन जाए उसको साइक्लिक कहा जाता है। ये संतृप्त है, ये आपका असंतृप्त है। संतृप्त क्यों? क्योंकि कार्बन कार्बन के बीच में सिंगल बॉन्ड है इसलिए संतृप्त है। यहाँ पर इसको असंतृप्त कहाँ कहा क्यों कहा गया? क्योंकि कार्बन कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड भी है इसलिए, ठीक है।
ये आपका हेक्सेन है और ये आपका बेंजीन है। बेंजीन का स्ट्रक्चर भी आपका एग्जाम्स में पूछे जाता है बच्चों, ठीक है। चलिए बात बढ़ते हैं आगे। तो प्रक्रियात्मक समूह किसको कहते हैं, ठीक है। तो क्या बोला, हाइड्रोजन श्रृंखला में यह तत्व एक या अधिक हाइड्रोजन को इस प्रकार प्रतिस्थापित करते हैं कि कार्बन की संयोजकता संतुष्ट रहती है, ऐसे तत्वों को विषम परमाणु कहते हैं, ठीक है। इन्होंने कहा कि हाइड्रोकार्बन श्रृंखला में एक तत्व एक या अधिक हाइड्रोजन को इस प्रकार प्रतिस्थापित करते हैं कि कार्बन की श्रृंखला है ना संतृप्त संतुष्ट रहती है, कार्बन की जो श्रृंखला उसमें कोई चेंज ही नहीं आता, संतुष्ट रहती है। ऐसे तत्वों को हम लोग विषम परमाणु कहते हैं। उनको क्या बोलेंगे, विषम परमाणु, ठीक है। जैसे अगर हम बात करें, जैसे हमने बोला कि हमने एक मान के चलिए हमने सी एच फोर लिया, ठीक है, इसके साथ हमने सोडियम मिला दिया, तो क्या करेगा, ये सोडियम जो है क्लोरीन मिला देते, ठीक है, क्लोरीन हमने मिलाया तो क्या करेगा, ये C H three C L बनेगा और हाइड्रोजन जो है वो कहाँ निकलेगा, बाहर। हाइड्रोजन गैस क्या निकलता है, बाहर। तो इस प्रकार के जो है ना तत्व होते हैं जो हाइड्रोजन को क्या कर देते हैं, वहाँ से डिस्प्लेस कर देते हैं, उसको विषम परमाणु कहा जाता है। या विषम परमाणु या विभिन्न परमाणु का समूह जो कार्बन यौगिकों की अपक्रियाशीलता तथा है ना विशिष्ट गुण प्रदान करते हैं, उन्हें हम लोग क्या बोलते हैं, प्रकारात्मक समूह कहलाते हैं। अब ये क्या हो गया भाई, है ना, ये नया चीज़ क्या है, प्रकारात्मक समूह किसको कहते हैं, इसको हम लोग फंक्शनल ग्रुप बोलते हैं। जैसे ये मान के चलिए, ये क्या है, ये है मीथेन, ठीक है, ये क्या है मीथेन। अब इसमें अगर हमने मान के चलिए ओ एच जोड़ दिया तो ये क्या बन जाएगा आपका, ये बन जाएगा मिथेनॉल। ये क्या बन जाएगा मिथेनॉल। ये क्या था, ये आपका गैस था, और ये क्या बन गया, ये आपका अल्कोहल बन गया, मतलब ये दारू बन गया आपका, ठीक है, ये क्या बन गया आपका दारू। तो सिर्फ अल्कोहल मिलाने से ही इसकी प्रॉपर्टी क्या हो गई, चेंज हो गई। तो इस प्रकार की चीजें जिसको मिलाने से किसी यौगिक की प्रॉपर्टी में बदलाव आ जाए उसको हम लोग प्रक्रियात्मक समूह कहते हैं, ठीक है। चलिए आइए बात करते हैं। तो प्रक्रियात्मक समूह के कुछ कुछ यहाँ पर हमने देखिए उदाहरण दिए हुए हैं। क्लोरीन ब्लो, क्लोरीन ब्रोमीन है, ये आपके ऑक्सीजन वाले होते हैं, विषम परमाणु इसको कहा जाता है। प्रकारात्मक समूह जैसे हेलो, हेलो में क्लोरोब्रोमो है, ठीक है, अल्कोहल जिनको कहा जाता है क्लोरोब्रोमो आयोडो, ठीक है, एक ये आपका अल्कोहल है, ठीक है, ओ एच जो है इसको हम लोग अल्कोहल बोलते हैं। और एक आपका एल्डिहाइड होता है, एल्डिहाइड तो आप जानते ही हैं, सी एच ओ को एल्डिहाइड कहा जाता है, नहीं तो अगर आप इसको विस्तार से लिखना चाहेंगे तो डबल और ऐसे करके इसको विस्तार से लिखा जाता है, ठीक है। अगर आप कीटोन के बारे में बात करें तो कीटोन किसको बोलते हैं बच्चों, कीटोन बोलते हैं सी ओ डबल बॉन्ड को कीटोन कहा जाता है, नहीं तो सी के साथ में डबल बॉन्ड के साथ एक ओ लग जाता है और यहाँ पर एक सिंगल बॉन्ड और एक सिंगल बॉन्ड, इस प्रकार से कीटोन बन जाता है। कार्बोक्सिलिक अम्ल में क्या होता है, कार्बोक्सिलिक अम्ल सी डबल ओ एच को हम लोग कार्बोक्सिलिक अम्ल कहते हैं, ठीक है, सी डबल ओ एच को कार्बोक्सिलिक अम्ल कहा जाता है। एल्किनिक समूह किसको कहते हैं, ठीक है, ये आपके अल्कीन समूह, अल्कीन मतलब कार्बन कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड होता है, उसको हम लोग अल्कीन समूह कहते हैं, ठीक है। अल्काइन समूह किसको कहते हैं, जिसमें कार्बन कार्बन के बीच में ट्रिपल बॉन्ड हो उसको अल्काइन समूह कहा जाता है बच्चों, ठीक है।
चलिए आइए आगे बढ़ते हैं। देखिए अब आ गया हम लोग के पास समजातीय श्रेणी, इसको हम लोग होमोलोगस सीरीज कहते हैं। समजातीय श्रेणी में क्या होता है, समजातीय श्रेणी में जैसे अगर हम लोग मीथेन का यानी अगर हम लोग अल्केन का लिखें तो हो जाएगा सी एच टू, ठीक है, सी टू एच सिक्स, ठीक है, फिर आएगा सी थ्री एच एट, फिर आएगा सी फोर एच टेन। इसमें अगर आप देखें तो एक कार्बन, एक कार्बन, एक कार्बन की संख्या बढ़ रही है, लेकिन हाइड्रोजन के बारे में अगर आप बात करें, ठीक है, यहाँ चार होगा, हाइड्रोजन के बारे में बात करें तो दो हाइड्रोजन, दो हाइड्रोजन बढ़ रहा है, यानी कि एक कार्बन और दो हाइड्रोजन का क्या होता है, अंतर होता है। तो इस प्रकार की जो सीरीज होती है उसको हम लोग बोलते हैं समजातीय श्रेणी। क्या बोलते हैं उसको, समजातीय श्रेणी। अब ये जो समजातीय श्रेणी है वो सबकी अलग अलग होती है। अल्कोहल की समजातीय श्रेणी अलग होगी, ठीक है, अल्कोहल की जो समजातीय श्रेणी होती है वो आपकी अलग होती है, ठीक है। उसी प्रकार से एल्डिहाइड की अलग होगी, कीटोन की अलग होती है, समझ में आई बात, क्लोरो ब्रोमो आयोडो सबकी अलग अलग होती है। तो समान सूत्र, तो समजातीय श्रेणी के है ना उत्तरोत्तर सदस्यों में सी एच टू का अंतर होता है तथा 14 द्रव्यमान इकाई का अंतर होता है, ठीक है। एक तो सी एच टू का अंतर होता है और सी एच टू का मास जब आप निकालोगे तो 14 ग्राम आता है और उसका डिफरेंस होता है, ठीक है। तो समान रासायनिक गुणधर्म तथा अणुद्रव्यमान बढ़ने से भौतिक गुण धर्मों में विभिन्नता आती है। मतलब कहने का क्या हुआ कि इनकी केमिकल प्रॉपर्टी चेंज नहीं होती, इनकी रासायनिक प्रॉपर्टी चेंज नहीं होती, इनकी रासायनिक गुण परिवर्तन नहीं करते, इनके प्राकृतिक गुण परिवर्तन करते हैं। क्यों? क्योंकि इनका मास जो है वो क्या करता है, इंक्रीज करता है। अभी मान लो इसमें एक कार्बन, इसमें कितना कार्बन हो गया दो, तो इनका मास जब बढ़ेगा तो इनकी जो भौतिक प्रॉपर्टी होती है, जो भौतिक गुण होते हैं वो चेंज होते हैं, जबकि रासायनिक गुण चेंज नहीं होते हैं, ठीक है। आइए बात करते हैं यौगिक में कार्बन परमाणु संख्या ज्ञात करो, यानी यौगिक में कार्बन परमाणु की संख्या ज्ञात करो, ठीक है। तो प्राकृतिक समूह को पूर्व लगन या अनुगण के साथ दर्शाओ, यानी कि जितने भी यौगिक होते हैं उनमें कार्बनों की संख्या को ज्ञात करना होता है, ठीक है। इन सभी चीज़ों को आपको देखें यहाँ पर कुछ कुछ एग्जाम्पल के तौर पे समझाया गया हुआ है, इसको भी आप समझ सकते हैं, ठीक है। चलिए आइए बात करते हैं। देखिए यह है आपका अल्कोहल, इसमें आप देख पा रहे हैं ओ एच है, कितने कार्बन, एक दो तीन, तो इसका नाम क्या हो जाएगा, इसका नाम हो जाएगा आपका क्या चीज़, ठीक है, प्रोपेनॉल, ठीक है। इसका नाम क्या हो जाएगा, इसका नाम हो जाएगा प्रोपे, ठीक है, नॉल, इसका प्रोपेनॉल इसका नाम हो जाएगा। देखिए लिखा हुआ भी प्रोपेनॉल, इसको क्या बोलेंगे, प्रोपेनल, क्योंकि इसमें एल्डिहाइड ग्रुप है तो प्रोपेनल हो गया। इसमें कीटोन ग्रुप है, ठीक है, इसमें कौन सा ग्रुप है, कीटोन ग्रुप, ठीक है, इसमें कीटोन ग्रुप है, ये प्रोपेनॉन हो गया, ठीक है। उसी प्रकार से इसमें कौन सा ग्रुप है, कार्बोक्सिलिक एसिड है, इसलिए प्रोपोनाइक अम्ल हो गया। और इसमें कौन सा ये, ठीक है, प्रोपीन है, क्योंकि सिंगल बॉन्ड से सब जुड़ा हुआ है इसलिए प्रोपीन हो गया। इसमें ट्रिपल बॉन्ड है इसलिए ये प्रोपाइन हो जाएगा, ठीक है, इसमें ट्रिपल बॉन्ड है इसलिए क्या हो जाएगा, ये प्रोपाइन हो जाएगा। चलिए आइए बात करते हैं हमारे कार्बन यौगिक के रासायनिक गुणधर्म के बारे में। तो आप जानते हैं कि जितने भी कार्बन यौगिक होते हैं उनको जलाया जाए तो वो कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर ऊष्मा प्रकाश तो बाहर निकालते ही हैं, ठीक है। कार्बन तथा उसके यौगिक ईंधन के रूप में इस्तेमाल किए जाते हैं क्योंकि दहन पर प्रचुर मात्रा में ऊष्मा प्रकाश मुक्त करते हैं, जितने भी कार्बन हो या फिर उसके यौगिक हो, ठीक है।
सबकी सब जो है उनको ईंधन की तरह रूप यूज किया जाता है। जब उनको जलाया जाता है तो बहुत ही भारी मात्रा में जो है वो क्या करते हैं, ठीक है, ऊष्मा को प्रचलित करते हैं, यानी ऊष्मा बाहर निकालते हैं। संतृप्त हाइड्रोकार्बन वायु की उपस्थिति में जलने पर नीली यानी स्वच्छ ज्वाला उत्पन्न करते हैं, यानी संतृप्त जो होते हैं, संतृप्त कहने का मतलब क्या होगा, अल्केन, ठीक है। संतृप्त कार्बन की, की कार्बन के जितने भी यौगिक होते हैं अगर आप उनको जलाओगे तो वो नीली स्वच्छ ज्वाला जो है प्रज्वलित करते हैं। और असंतृप्त हाइड्रोकार्बन को अगर आप जलाओगे तो वो धुएं वाली पीली ज्वाला उत्पन्न करते हैं, क्योंकि असंतृप्त हाइड्रोकार्बन में कार्बन की प्रतिशत मात्रा असंतृप्त हाइड्रोकार्बन से अधिक होती है और वायु की उपस्थिति में कार्बन का पूर्ण उपचयन नहीं हो पाता है। यानी कि अगर हम है ना असंतृप्त के बारे में बात करें, जैसे सी टू, ठीक है, एच फोर के बारे में बात करें, इसमें कार्बन की संख्या, ठीक है, इसके कंपेयर में ज़्यादा है इसमें, इसलिए इस जब इसको जलाया जाता है तो इसको कार्बन जो जलता है उसको ऑक्सीजन उतनी मात्रा में नहीं मिलती है, इसलिए इसका जो धुआं है वो कैसा होता है, वो धुएं वाली पीली ज्वाला उत्पन्न करता है, ठीक है। ऑक्सीकरण किसको कहते हैं? देखिए क्षारीय पोटासियम परमैंगनेट यानी के एम एन ओ फोर या अम्लीय पोटासियम डाइक्रोमेट, ठीक है, की उपस्थिति में अगर अल्कोहल कार्बोक्सिलिक अम्ल में परिवर्तित होते हैं, मतलब कि जो अल्कोहल है, ठीक है, ये इथेनॉल है, इसकी उपस्थिति में ये क्या हो जाता है, ये इथेनॉल अम्ल में यानी इथेनोइक अम्ल में क्या हो जाता है, ये कन्वर्ट हो जाता है। इथेनॉल जो है वो इथेनोइक अम्ल में कन्वर्ट हो जाता है, किसकी प्रेजेंस में, K two C R two O seven और के एम एन ओ फोर, ठीक है। उसी प्रकार से संकलन प्रक्रिया, ठीक है, संकलन प्रक्रिया का मतलब क्या होगा, ये ब्रेक करता है। जैसे ये क्या है, ये है आपका क्या चीज़, इथीन। इथीन जो है वो आपका किसमें कन्वर्ट हो रहा है, ये आपका इथेन यानी कि ये आपका एक संतृप्त हाइड्रोकार्बन में कन्वर्ट हो जा रहा है असंतृप्त हाइड्रोकार्बन से। तो ये सब रिएक्शंस भी आप याद रखें, ये आपके एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। पैलेडियम या निकेल जैसे उत्प्रेरकों की उपस्थिति में असंतृप्त हाइड्रोकार्बन जो है वो क्या करेगा, जोड़ करके संतृप्त हाइड्रोकार्बन बनाते हैं, यानी कि इसको हाइड्रोजन दिया जाए तो ये संतृप्त हाइड्रोजन में कन्वर्ट हो जाते हैं। वनस्पति तेलों में वनस्पति घी का निर्माण इस विधि द्वारा ही किया जाता है, ठीक है। वनस्पति तेल में क्या हो जाता है, वनस्पति तेल का निर्माण जो इसी विधि के द्वारा किया जाता है। प्रतिस्थापन विधि क्या है, जैसे सी एच फोर है, ठीक है, ये क्लोरीन है, तो क्लोरीन क्या करेगा, क्लोरीन क्या करेगा, यहाँ से, ठीक है, एक हाइड्रोजन को हटाया तो एक सी एल यहाँ से जुड़ा तो एच सी एल बना, ठीक है। इस प्रकार से इसी को विस्थापन रिएक्शन कहा जाता है। तो कुछ महत्वपूर्ण कार्बन यौगिक यानी इथेनॉल है, इथेनोइक अम्ल है। तो इथेनॉल के भौतिक गुणधर्म क्या होते हैं कि रंगहीन होता है, गंध होता है, जलने पर जलने वाला स्वाद जो है इसका रहता है और जल में घुल जाता है। बाष्प और बाष्पशील द्रव जिसका क्वथनांक 351 कैली केल्विन होता है और ये एक उदासीन प्रकृति का होता है।
ठीक है, ये कैसा होता है? उदासीन प्रकृति का होता है बच्चों, ठीक है। अगर हम रासायनिक गुणधर्म के बारे में बात करें तो सोडियम के साथ अपक्रिया होती है। सोडियम के साथ जब ये अपक्रिया करेगा तो सोडियम है ना एथॉक्साइड बनाता है और हाइड्रोजन गैस की उत्पत्ति से इथेनॉल की जांच इस प्रक्रिया द्वारा की जा सकती है, ठीक है। और हाइड्रोजन गैस की जो उत्पत्ति होती है उसके द्वारा इस प्रक्रिया की जांच की जा सकती है। निर्जलीकरण का मतलब क्या हो गया? यह है आपका अल्कोहल, ठीक है। एच टू एस ओ फोर के साथ रिएक्शन कराया जाता है तो ये इथीन बनाएगा और साथ में वाटर भी बाहर निकालता है, इसलिए इसको निर्जलीकरण कहा जाता है। इथेनोइक अम्ल जो है वो आपका एसिटिक अम्ल होता है, जो भौतिक गुणधर्म, ठीक है, इसके क्या है तो ये रंगहीन होता है, द्रव, ठीक है, मतलब इसका कोई कलर नहीं होता, स्वाद में खट्टा होता है और सिरके जैसी गंध होती है इसकी, मतलब थोड़ा खट्टा खट्टा होता है। इसका क्वथनांक 391 केल्विन होता है और शुद्ध क्वथनांक, शुद्ध इथेनॉल अम्ल जो है वो शीतलन करने पर बर्फ की सतह है ना जम जाती है, इसलिए इसे है ना ग्लेशियल एसिटिक अम्ल भी कहा जाता है। यानी कि जो इथेनॉइक है, ठीक है, अगर उसको रख दिया जाए तो बर्फ की तरह जम जाता है, इसलिए इसको ग्लेशियल एसिटिक भी कहा जाता है, ठीक है। रासायनिक गुणधर्म यानी एसिटीकरण, मतलब ये आपका एसिड है और ये आपका क्या है, अल्कोहल है, तो एसिड और अल्कोहल को मिलाया गया तो जाकर के क्या बनता है, आपका एस्टर बनता है, ठीक है। मीठी फलों वाले गंध है ना वाले एस्टर का निर्माण करते हैं, यानी मीठी फलों जैसी गंध वाले जितने भी फल होते हैं वो एस्टर का निर्माण करते हैं। साबुनीकरण का मतलब क्या हो गया, देखिए कार्बन का लंबा चेन है जिसमें कीटोन जुड़ा हुआ है, ये सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ रिएक्शन करेगा तो सोडियम एथेनॉइड बनाता है, ठीक है, जैसा कि यहाँ पर ये लिखा हुआ है, कहाँ गया, ठीक है, ये जो यहाँ पर बन रहा था कंपाउंड आपका एक सोडियम वाला, ये सोडियम एथॉक्साइड, ठीक है, और ये आपका अल्कोहल बाहर निकलता है। तो इस विधि से साबुन तैयार किया था और यही विधि जो है जिसकी मदद से हम साबुन का तैयार करते हैं। क्षार से अपक्रिया कराया जाए तो क्या होगा, साबुनीकरण बनता है, जैसे सोडियम हाइड्रोक्साइड है और ये एसिड है तो सोडियम एसीटेट का निर्माण होता है। किसका निर्माण होता है, सोडियम एसीटेट, और वाटर भी बाहर निकलता है, ठीक है। तो देखिए कार्बोनेट तथा हाइड्रोजन कार्बोनेट से अपक्रिया जब कराई जाती है तो सोडियम, ये जो एसिड है वो सोडियम कार्बोनेट के साथ रिएक्शन करेगा तब भी सोडियम एसीटेट बनाता है, वाटर कार्बन डाइऑक्साइड तो बाहर निकालेगा ही। और उसी प्रकार सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट के साथ रिएक्शन करेंगे तब भी, ठीक है, सोडियम एसीटेट बनाएगा और वाटर और कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकलता है। साबुन और अपमार्जक, ये कैसे होता है, साबुन लंबी श्रृंखला वाले कार्बोक्सिलिक अम्लों के सोडियम पोटेशियम लवण होते हैं। सोडियम पोटेशियम लवण होता है ना, सोडियम का भी बनता है, पोटेशियम का लवण होता है। जैसे ये देख रहे हैं ये आपका सोडियम का है। तो साबुन केवल मृत जल में ही सफाई करते हैं। मृत जल का मतलब क्या होगा, सॉफ्ट। मृत जल का मतलब तो सॉफ्ट वाटर, सॉफ्ट वाटर में ही ये काम करता है। अपमार्जक यानी लंबी श्रृंखला वाले है ना कार्बोक्सिलिक अम्लों के अमोनियम या सल्फेट लवण होते हैं, उनको अपमार्जक कहते हैं, वो झाग का काम करते हैं, ठीक है।
अपमार्जक को जो है वो कठोर एवं मृद जल में सफाई करते हैं। कठोर मतलब हार्ड वाटर और सॉफ्ट वाटर में भी सफाई करते हैं, ठीक है। साबुन में अणु, एक तो होता है जलरागी सीरा जिसको हम लोग आयनिक भाग बोलते हैं, एक होता है जल विरागी सीरा जिसको हम लोग लंबे हाइड्रोकार्बन वाली श्रृंखला कहते हैं। यानी जलरागनी, जलरागी आयनिक सीरा जो जल में घुलता हो और जल विरागी मतलब जो जल में नहीं घुलता हो, ठीक है। यानी कि एक होता है वाटर लविंग, एक होता है वाटर हेटिंग, ठीक है। साबुन अणु की संरचना दोस्तों आप देख पा रहे होंगे, ये साबुन अणु की संरचना है। ये आपका पानी में नहीं घुलता है, जबकि ये जो है वो आपका कहाँ घुल जाता है, पानी में घुल जाता है, ठीक है। तो मैल तैलीय होते हैं, जितने भी मैल होते हैं वो ऑयली होते हैं, और जल विरागी सिरा तेल में घुल जाता है, और जल है ना रागी सिरे जो होते हैं वो पानी में गिर जाते हैं, जिससे मिसेली संरचना बन जाती है, यानी कि झाग बन जाते हैं। तो साबुन की मिसेल है ना मैल को पानी में घुलने में मदद करता है, और इस प्रकार जो है वो आपके कपड़े क्या हो जाते हैं, साफ हो जाते हैं बच्चों, ठीक है। तो साबुन जो है वो कठोर जल में उपस्थित मैग्नीशियम तथा कैल्शियम के लवण के साथ अपक्रिया करके अघुलनशील पदार्थ है ना स्कम बनाता है। मतलब साबुन में जो मैग्नीशियम है, ठीक है, साबुन, साबुन जो होता है वो कठोर जल में, कठोर क्यों होता है, क्योंकि उसमें मैग्नीशियम और कैल्शियम होता है। तो साबुन मैग्नीशियम और कैल्शियम के साथ रिएक्शन करता है तो लवण बनाता है, ठीक है, के साथ लवण के लवण के साथ अपक्रिया करके अघुलनशील पदार्थ यानी स्कम बनाता है। ये स्कम सफाई प्रक्रिया में बाधा डालता है, ये स्कम जो सफाई प्रक्रिया में क्या डालता है, बाधा, ठीक है। तो अपमार्जक का उपयोग करके कठोर जल में सफाई प्रक्रिया प्रभावशाली, कठोर जल, कठोर नल में है ना उपस्थित मैग्नीशियम तथा कैल्शियम आयनों के साथ घुलनशील स्कम नहीं बनाता है, ठीक है। जो अपमार्जक होता है जिसको हम लोग डिटर्जेंट बोलते हैं, ठीक है, वो जो है वो सब कठोर या सॉफ्ट जल हो सबके साथ रिएक्शन करता है। तो देखिए बच्चों चैप्टर हो गया खत्म। तो ये कुछ कुछ क्वेश्चंस का कलेक्शन है, आप इन क्वेश्चंस को करें, और अगर आपको इन क्वेश्चंस का PDF चाहिए तो आपको मेरे, ठीक है, टेलीग्राम अकाउंट को ज्वाइन करना होगा। उस टेलीग्राम अकाउंट पर आपको जो है, ठीक है, हर एक चैप्टर का PDF आपको मिल जाएगा, ठीक है। और अगर आपको वीडियो समझ में आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, ठीक है। और चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में वीडियो को शेयर भी करें और बेल आइकन दबाएं, जिससे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे, ठीक है। चलिए मिलते हैं, बाय।